सवालों की कड़ी मैंने कहा बराबर जारी रखूँगा और जैसे कि कुछ सवाल हम लेंगे, उससे पहले हम गुरुजी के चरणों में प्रणाम करते हैं, उसके बाद आपको सवालों की सीरीज शुरू करते हैं। गुरुजी, मेरी तरफ से, मेरे देखने वाले सभी दर्शकों की तरफ से आपके चरणों में दंडवत कोटि कोटि प्रणाम।
हरिओम आशीर्वाद।
गुरुजी, जैसे कि आपने ध्यान के बारे में विस्तार से बताया, बहुत लोगों ने इसे सपोर्ट भी किया और साथ साथ उन्होंने कमेंट भी बहुत किया। हालाँकि सबसे पहले कमेंट लेते हैं माताओं बहनों की कमेंट थी। एक हमारे माता बहनों ने जो सवाल किया था, जैसे कि सुनीता जी ने किया था, महिला जी, महिला भी है जो गुरु मंत्र के साथ कैसे ध्यान कर सकती है, इन्होंने ये जानने की कोशिश की। जैसे कि आपने बताया तो सभी पुरुषों के लिए, क्या वो महिला भी ध्यान कर सकती है, किस प्रकार कर सकती है?
बिल्कुल कर सकते, इसमें कोई दो राय नहीं है, इसमें कोई आपको सोचने की जरूरत नहीं है। आप बिल्कुल ध्यान करिए, जो नियम बताएँ उसको ध्यान रखिए आप। देखो ध्यान, आप ध्यान का समय बहुत लेट आएगा, ठीक है ना। ऐसा नहीं, मैंने कल ही बोल दिया था, आपकी बात को समझा दिया था कि सिर्फ आँख मूंद करके बैठना ध्यान नहीं है। कुछ आप नियमों से गुजरना पड़ता है हर चीज़ को। आपने अगर यम नियम को मान लिया, यम को मान लिया, फिर नियम का पालन किया, पालन करते जाइए। और मैंने क्या बोला, अभी मैं ध्यान का नहीं बोलूँगा, आपको धीरे धीरे अंदर ये देखना है कि मैंने ये चीज़ों का त्याग किया कि नहीं किया। फिर रात को संध्या के समय आप एक घंटा अपने आप को दीजिए। उस वक्त मैंने यह बोला था, आप ये सोचिए कि मैं, मेरा कोई नहीं है, मैं किसी के लिए नहीं हूँ। ये इस तरह के बैठे कि जैसे आप पूरी सृष्टि से अनजान हैं और दुनिया को सिर्फ देखते जाइए। अगर आंखें बंद करना जरूरत नहीं है, आप कहीं एकांत में बैठ जाइए बस और मंथन कीजिए अपने आप पर। क्योंकि अब मैंने, हमने विचारों से मुक्ति करना जरूरी है। विचार से मुक्ति होने के बाद ही हम ध्यान में प्रवेश कर सकते हैं, क्योंकि विचार हमारी सबसे बड़ी बाधा है ईश्वर से प्राप्ति के लिए। जब ध्यान योगी योगी ध्यान करता है तो उसके विचारों का मतलब विचार को हटाना ही, सारे विचार उसको उससे मुक्त होना ही ध्यान को प्राप्त होता है। जब तक उसके अंदर विचार चलेंगे उसको ध्यान का अनुभव नहीं होगा, ना उसको समाधि की अवस्था प्राप्त होगी।
जैसे कि अगला हम कमेंट ले लें, उससे पहले मैं आपको बता देता हूँ, जो व्हाट्सएप पर कर रहे हैं या कॉल पे कमेंट कर रहे हैं या सवाल कर रहे हैं उनका नहीं ले रहा हूँ, वीडियो की कमेंट कर रहे हैं उनका ही मैं सवाल ले रहा हूँ। सोच रहे होंगे मेरा सवाल नहीं आ रहा, अगर आपने वीडियो में कमेंट नहीं किया तो आपका सवाल कैसे आएगा, ये पहले बता दूँ। हालाँकि लोग कॉल करके बोलते हैं मेरा यह सवाल ले लो, ऐसे मैं कॉल करके सवाल कैसे लूँगा। हालाँकि आपने देखा होगा इस बार मैं कॉल कम उठा रहा हूँ, साइलेंट रख रहा हूँ। क्यों, आप सब समझ सकते हो, क्यों बहुत सारे ऐसे कॉल आते हैं, छोटी छोटी बातों के लिए कॉल आते हैं। इसलिए अगला हम सवाल लेते हैं कि हालाँकि है इंडियन ही माता हैं जो बाहर रहती है फॉरेन में, वो कहते हैं हम बालकनाथ जी की सेवा करते हैं तो क्या हम किस प्रकार कर सकते हैं, गुरु की चरण पादुका के साथ हम बालकनाथ जी की सेवा कर सकते हैं, क्योंकि वो बालकनाथ जी को मानते हैं। इसके बारे में थोड़ा बताइए, उनको मार्गदर्शन कीजिए।
बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं है। आप बालकनाथ जी को मानते हैं, मैंने क्या बोला, बालकनाथ जी गुरु तत्व में है, गोरक्षनाथ जी गुरु तत्व के अंदर हैं, संग, आदि गुरु शंकराचार्य गुरु तत्व के अंदर हैं। बाकी बहुत भी संत हैं जिनको गुरु, जिन जो संत का प्रादुर्भाव और जिन संतों का जन्म गुरु तत्व में लीन हो गया या जो गुरु तत्व को मतलब प्राप्त हो चुके हैं, जिनका नाम ही आगे गुरु जुड़ गया है, उनको आप गुरु धारण कीजिए। पादुका एक सहारा है आपको ईश्वर तक पहुंचाने का, और कहीं नहीं मिलती है तो फिर आप बस मैंने कहा शब्द मेरे सुनिए और सेवा बालकनाथ जी करिए। आप खड़ा पूजा करते हैं तो शब्द मेरे सुनिए, मंत्र मेरा ले लीजिए। आप पूजा वो खड़ा हो यही जान के करिए कि ये बालक नाथ जी की गुरु पादुका है, तभी जा आपको आपको गुरु तत्व की प्राप्ति होगी। मैंने तत्व का बोला था, ठीक है। फिर भी यहाँ से खड़ा हो जाती तो भी आप करिए सेवा, वो आपको एक ही चीज़ तक पहुंचाएगा। उनकी सबकी एक ही मंजिल है गुरु मंत्र की, लेकिन आपको दर्शन बालक नाथ जी के होंगे वहाँ पर, कोई दो राय नहीं है। आप निष्फिक्र होकर करिए और कोई संशय मत रखिए। आप वो ये जो सोचना है कि ये खड़ा बालक नाथ जी की है और शब्द सुने मेरे सुनते ये सोचिए कि मंत्र मुझे बालक नाथ जी नहीं दिया, यही कर सोच के आपको करना है।
जैसे कि माता जी आपकी चरण पादुका हमने रवाना कर दी और पूरी की पूरी मैंने बता रहा हूँ आउट ऑफ इंडिया जो थी उनकी कोशिश की। एक बार तो मैंने चार पार पादुका मैंने भेजी है, उनका सारा खर्चा मैंने ही अफोर्ड किया है। मैंने कोशिश की, वहाँ आप समझ समझ चुके हो कि आउट ऑफ इंडिया मैंने जब भेजा हूँ कम से कम सात से आठ आठ हज़ार रुपये एक कोरियर के लगे, मेरी तरफ से मैंने भेजी, लेकिन आगे भी कोशिश करूँगा और भी सहयोग करने की आप सभी को। एक हम सवाल लेते हैं, राजकुमार जी है हिमाचल से, पुलिस में है, उन्होंने आपके लिए एक मतलब टोपी भेजी है, कैप भेजी है, जैसे उन्होंने हमारे कोरियर तो हालांकि हमारे दूस हमारे गांव में करवाया मैंने, क्योंकि यहाँ का एड्रेस आपने सब सख्त मना कर दिया, किसी को बताना नहीं, और आपने मुझे संकल्प और वचन दिया था तो मैंने यहाँ आपके बारे में बताया नहीं, तो वहाँ मंगवाया। हालांकि वहाँ से अब मैं यहाँ आपके पहुँचाऊँगा, लेकिन उन्होंने आपके लिए एक टोपी भेजी है, वो जैसे मैं स्क्रीन पर फोटो दिखा रहा हूँ सभी को, और आपको मैं कोशिश कर रहा हूँ मोबाइल पर दिखा देता हूँ कि किस प्रकार की उन्होंने टोपी भेजी है। ये आपके लिए भेजी है।
बहुत बहुत साधुवाद आपको। देखिए ये आपकी भावना थी इसलिए स्वीकार कर ली, अगर इनको देखकर आप ये मत सोचिए कि गुरुदेव को हम कुछ भेज देंगे। देखो मैंने पहले ही बता दिया था, देखो गुरु शब्द क्या है, कोड़ी में बिक जाए, ठीक है ना, नहीं तो करोड़ों ही कम पड़े। कोड़ी क्या है, कोड़ी आपकी भावना है, आपकी संपत्ति से कुछ फर्क नहीं पड़ने वाला चाहिए। इनकी भावना है इसलिए इसको आशीर्वाद है। राम कुमार जी अपने जीवन में प्रगति करें, आध्यात्म को प्राप्त हो और उनकी प्रोग्रेस हो जीवन में और उनके जीवन में खुशहाली, परिवार अच्छा शांत रहे, मतलब खुशी रहे, यही आशीर्वाद मेरा है। और गुरु की सेवा कीजिए, आपको आनंद मिलता जाएगा।
जैसे कि राजकुमार जी मेरी तरफ से, मेरी Janta Ki Aawaz की तरफ से और Janta Ki Aawaz के सभी सदस्यों की तरफ से आपको बहुत बहुत धन्यवाद, क्योंकि आपने अपने कह सकता हूँ कि पुलिस में सेवाएं दे रहे हैं और पुलिस इस कोरोना महामारी को देखते हुए मैं देख रहा हूँ आप चौबीसों घंटों सेवाएं दे रहे हैं। हालांकि साथ साथ समाज में भी आप एकदम कहते हैं ना क्राइम को साफ करने की कोशिश करते हुए सच्चाई की जीत के साथ खड़े हैं और गुरुजी ने जैसे आशीर्वाद दिया और इस महामारी को देखते हुए गुरुजी कुछ और कहना चाहोगे?
देखिए जो पुलिस प्रशासन है इस बार इन्होंने कितना बड़ा एक तो बलिदान जैसा, जब हम अपने घरों के अंदर बैठे हैं तब ये किस तरह फाइट करके, हाँ अगर ये ये लोग कुछ हमें कहते हैं तो भी आप गुस्सा कभी मत करिए, क्योंकि इंसान क्या होता है, इनकी इनको क्या दिक्कत है, ये तो हमारी सुरक्षा के लिए है, तो हमारी सुरक्षा के लिए इनको हमें तैनात किया गया है। और अभी देखिए कितनी बड़ी बात है कि हम बाहर कभी जाके देखते हैं तो बारह बारह घंटे नहीं, अठारह अठारह घंटा, बीस बीस घंटा ड्यूटी होती है, कैसी स्थिति हो गई इनकी, लेकिन फिर भी ये देश के लिए खड़े हैं। तो मैं इनको बहुत बहुत साधुवाद देता हूँ और अंतर से आशीष देता हूँ कि आप जीवन में बहुत ज़्यादा खुशी हो और आपको मतलब परमात्मा पर मेहरबान रहे, आशीर्वाद है।
धन्यवाद। अगला हम कमेंट लेते हैं, हाँ। अगला कमेंट ले रहा हूँ, उससे हो सकता है मेरे कुछ Janta Ki Aawaz के सदस्य हैं जो नाराज हो जाएंगे, मुझे पता है। हालांकि सीमा यादव जी ने ये सवाल किया था, मैं आज सवाल हालांकि मुझे बहुत टाइम से करने वाला था, लेकिन सीमा यादव जी ने किया, बहुत सारे सवाल और भी लोगों ने किया था कि देवी देवताओं का नाम के ऊपर मैं बताऊंगा। जैसे कि गुरुजी वो सवाल इस प्रकार का है, जैसे कि आज के टाइम में देखा जा रहा है कि कई कई जगह देवी देवता बोल रहे हैं या कई कई धाम बने हुए हैं देवी देवताओं के। तो जैसे कि मैंने आपने आपसे सुना है और गुरुओं से सुना है कि देवी देवता का इतना तेज तेज होता है कि वो कैसे एक सामान्य इंसान धारण कर सकता है या अपने अंदर आ सकता है, पहली बात। और जैसे कि कुछ देवता जीवित है आज के टाइम में, जैसे हमारे हनुमान जी, वो भी कह रहे हैं आज की जगह किसी माताओं में पुरुषों में बोले जा रहे हैं। और अगर बुरा मत माना, ऐसी ऐसी जगह है दिल्ली के हरियाणा के साइड में, में काली माता बोली जा रही है। क्या ये सच है? क्या ऐसे देवी देवताओं की जगह हो गई कि इनके यहाँ धारण कर लिया या बोले जा रहे हैं?
देखिए, बोलने वाले प्रेत या पितृ हो सकते हैं, दो ही जोनियाँ जो बोली जा सकती है। इनके अलावा जो भी बोलते हैं वो आपके अंदर ऐसी चीज़ नहीं करते। मनुष्य में एक बीमारी होती है, जो पढ़े लिखे हैं वो जानते हैं, मैं ज़्यादा इतना पढ़ा लिखा नहीं हूँ। स्पिरिट पर्सनैलिटी, अपनी एक छवि को और छवि में बदल देना। कुछ लोग भावुकता की वजह से उनके अंदर मानसिकता हो जाती है कि बस मेरे अंदर देवी आ रही तो वो अपना हिलना डुलना शुरू कर देते हैं इस तरह से, और जो भी वृत्तांत है बखान शुरू कर देते हैं। सोचिए कि हज़ारों साल से हिमालय में साधना करने वाले, आपने देखा नहीं, मैंने मैं ज़्यादा विषय छेड़ दूंगा विषय विषय को तो एक बहुत बड़ा बवंडर बन जाएगा कि जो चीज़ें आपने सपने में नहीं सोची होगी, जो रास्ते आपने सपने में नहीं देखे होंगे, जो कभी सोच नहीं सकते कि धरती पे ऐसे ऐसे स्थान हैं, ऐसे ऐसे आश्रम बने हुए हैं जहाँ कोई सामान्य इंसान पहुँच सकता है, जहाँ की इतनी सिद्धियाँ हैं कि जहाँ प्रवेश करते इंसान अपनी आयु को भी स्थिर हो जाता है, ठीक है ना। तो मैं विषय को नहीं छेड़ूंगा ज़्यादा, ये बहुत बड़ा विषय होगा, गुरुदेव ने मना किया था। लेकिन आप समझिए कि ऐसे संत जो वर्षों से साधना करते थे, जो मान लो काली की उपासना करते हैं, जो देवी की गायत्री के करते हैं, जो और अन्य भी देवी देवताओं करते हैं, उनको अनुभव तक समय लग गया। और जो करते हैं उनको पता है कि जो परम साधक है उसके पास जाइए, वो सपने में देवी के दर्शन के लिए तरस रहे हैं और आप किस तरह ये मतलब जाल फैला रहे हैं कि आपके अंदर देवी आ रही है, आपने हिलना डुलना शुरू कर दिया। ये तो मतलब एक प्रेतों जैसा काम हो गया, चुड़ैलों जैसा काम हो गया। ये सब आपका लक्षण नहीं, ये मनुष्य मनुष्यता को खराब करने का लक्षण है। गुरुदेव ऐसे हंसते थे पुरानी बातें में कि सीता जी, जब सीता जी ने भगवान राम से पूछा था कि भगवान या आप कलयुग से इतना डरते हो, कलयुग में होगा क्या? तो भगवान राम ने हंसते हंसते एक जवाब दिया था, देवी तैंतीस के छत्तीस करोड़ देवी देवता कलयुग में हो जाएंगे। कि इंसान निकलेगा तो भगवान की खोज में, भगवान के मंदिर के लिए और भगवान की उपासना के लिए, लेकिन रास्ते में उलझ के वो कहीं दूसरे मंदिर चला जाएगा। ये जो इस तरह के जो बने, और एक संत हुए थे बहुत ज़्यादा, मारवाड़ के अंदर दादू रा, दादू राम जी संत है कोई, उन्होंने एक संतों की किताबें पढ़ते हैं, उन्होंने पढ़ना कि दादू दुनिया बावरी पूजे भौमिया भूत, वे तो मरिया आपरी मौत सू बाखने जा मांगे पूत। तो खुद ही वो तो अपनी मृत्यु को प्राप्त हो गए, उनके साथ आप क्या करोगे? परम परमात्मा को, परम पिता परमेश्वर को जानिए आप। ये सब आपके जीवन में बाधाएँ आप यहीं से इन्होंने क्या किया था? जो संत या इस तरह के अखाड़े बने गए, क्या कर रहे हैं? लोगों की कमजोरी का फायदा उठाना, इनका शौक हो गया। मैंने बोला था ना तुलसीदास ने किताब लिखे, हरे शिष्य धन शोक न हरे। शिष्यों का धन पर नजर रहती है गुरुओं की कि ये क्या आता, आप आते ही मैं देखूँगा आपके मेरे लिए लाए चिलम लाए, मेरे लिए गांजा लाए, मेरे लिए लाए अफीम लाए, बस ये गुरु का। और जब शास्त्र क्या बोलता है, मैंने यम नियम समझाया था, क्या बोला, दुर्व्यसनों का त्याग करना है आपको। और आप बोलते शिव के नाम लेके मैं गांजा फूंकूं, शिव के नाम के लेके मैं चिलम फूंकूं, तो तो फिर आप योग को, शिव तो परम योगी है, तो क्या ऐसा करते हैं? वो ऐसा नहीं करते। उस वो अवस्था होती है। मैंने बोला ना एक बार एक विषय वीडियो मैंने ये बताया था कि पंचमकार क्या से क्या हो गए हैं, ठीक है ना, जहाँ मदिरा को समझना वो मदिरा को क्या समझने लगे, तो यही भ्रांतियाँ करके इन्होंने अर्थ का अनर्थ कर दिया। जबकि ये था कि अब हनुमान जी की बात हो तो आप सोचिए, जो परम महाबलशाली है, जिसकी मतलब हुंकार मात्र से जो महाभारत में अर्जुन को या भीम को वरदान मिला था कि उनकी ध्वजा के ऊपर भगवान श्री कृष्ण ने उन पर विराजमान किया, ध्वजा पे हनुमान जी की थी। जब अर्जुन की गांडीव चलती थी उनके साथ हनुमान जी की हुंकार चलती थी, जिस शत्रु का कलेजा फटने लगता था, वो हनुमान जी मात्र उनकी छवि देखने से मात्र जो हनुमान जी सूर्य भगवान को बचपन में निगल गए थे, अभी भी ऐसी कोई मतलब कोई यान नहीं बना, कोई उपकरण नहीं बना जो सूर्य के नज़दीक जा सके। हर लाखों किलोमीटर या लाखों योजन पहले वो जल जाता है। यहाँ गर्मी मर सकते हैं, यहाँ इतनी बर्फ हिमालय में कितनी बर्फ गलती है सूर्य के ऊपर, मतलब सूर्य के तेज से। तो आप सोच सकते हो कि हनुमान जी महाराज किसी के अंदर बोलेंगे, ये आपकी भ्रांतियाँ हैं। जो बोलता है उनसे, उन जो बोलता है उससे हनुमान जी के पाँच सात गूढ़ रहस्य पूछ लीजिए उस वक्त, और कुछ मत पूछिए। जो जिसके अंदर देवी बोलती है उससे देवी के बारे में कुछ कोई ज्ञानी एक बार जाए और उसको देवी के बारे में पाँच सात चीज़ें पूछ ले तो वो आपको समझ में आ जाएगा उसके अंदर देवी है कि नहीं है। और करते क्या है लोग, ये समाज में तोड़ने का काम करते हैं। किस तरह करते हैं कि आपके आपके किसी ने कुछ कर दिया है, ये आप जो सवाल कर रहे हैं तो मैंने पहली बार क्या बोला था, दुनिया में सत्तर परसेंट लोग भ्रमित हो सके और इन्हीं लोगों ने खराब किया है कि आप पे कुछ कर दिया है, आपके कुछ कर दिया है, ये सब। और रहे पाँच दस परसेंट जो धाम, ठीक है, वो क्या करते हैं, प्रेतों को वश में करके, निकृष्ट योनिया की साधना होती है, कर्ण पिशाचनी जैसी कई योनियाँ होती है जिसको साधना का सिद्ध करके आप इंसान का यहाँ बैठे, आप प्रवेश करने से पहले मैं बोलूँगा आपका नाम कन्हैयालाल है, आपका नाम फल, आपका ये है, क्यों कि भूत बताने का काम है। भूत तो भूत ही बता सकते हैं, भूत यानी जो बीत गया, और भूत कौन बताएगा, भूत।
और जो जिन्हों जिनको उन्होंने भविष्य बताया उनसे जाके मिलिए कि वाकई में भविष्य जानने वाले होते तो आज ये कह देते सरकार को पहले कि कोरोना हो चुका है। भविष्य परमात्मा के शरीर में गूढ़ है। संतों को अनुभव ज़रूर होता है कि आगे कुछ आपत आने वाली है, ठीक है। और संत प्रॉपर संत भी नहीं कहते, होती है भविष्यवाणी, लेकिन संत के बोलने से घटना हो जाती है, ये जरूर मानता हूं मैं। अगर कुछ नहीं होने वाला है, संत बोले आपत्ति आएगी तो आपत्ति आ जाएगी, क्योंकि वो वाक सिद्ध है, वाणी सिद्ध है, वो उन्होंने तप किया है। लेकिन वो परमात्मा की जो कार्यशैली उसमें हस्तक्षेप हस्तक्षेप वो भी नहीं करते। कौन? संत। इसलिए वो भविष्यवाणी भी नहीं करते, उन्होंने समाज से दरकिनारा कर लिया। तो ये क्या एक कमाई का जरिया हो गया लोगों के निकृष्ट। आज भी ये क्या करें, हम आपने बोला तंत्र अघोर, ये सब यही तो करते हैं, खोपड़ियाँ, नरमुंडी, ये सब परमात्मा काम है नहीं। आप ऐसे किस तरह किसी के पास जाके फिर घर के अंदर प्रवेश कर सकते हो, किस तरह आप देवी देवता की उपासना कर सकते हो, कैसे घर को चलाओगे आप? किसी के कोई दुखी आए आदमी आए उसके ऊपर छाती पे पैर रख के आप पैसे लेते हो तो मैं बोलता हूँ मतलब शर्मनाक है आपके लिए। कभी भी किसी की जिंदगी में दो चीज़ याद रखना, आप जो भी गुरुओं को मानते हैं, जो संतों की वाणी मानते हैं, आपको जीवन में किसी से लेना है तो कुछ आशीर्वाद लीजिए, और कुछ नहीं लेना है तो कभी किसी की हया मत लीजिए। हया नहीं लेनी आपको ज़िंदगी में, ये कभी भी मत लेना। हया मतलब होता है किसी के अंतरात्मा से श्राप नहीं लेना आपको, कभी भी मत लेना, वो आपको सीधा सर्वनाश कर देगा। इसीलिए आपको इन चीज़ों से बचना है। ये कुछ नहीं, आप परमात्मा को जानिए, परमात्मा का रास्ता अलग है। यही होता तो संत जो साधना करने वाले संत काली की उपासना करने वाले हैं तो वो सीधी देवी के पास जाते जहाँ धाम पे देवी बोलने वाले हैं, ठीक है ना। आप बचिए। देखो हमारी कमजोरी का फायदा दुनिया उठाती है, सबको लगता है। तो आप, आप मैं क्या चाहता हूँ, आप होशियार हो जाइए बस। एक बाप क्या चाहता है, मेरा बेटा बस होशियार हो, और एक गुरु क्या चाहता है, बस मैं चाहता हूँ मेरे जो शिष्य बने या जो गुरु परंपरा को, इसमें मेरा मत जोड़िए आप, जो गुरु परंपरा को माने वो इतने होशियार हो कि भारत भूमि में हर एक संत लाखों पे भारी होता है। अगर एक संत ज्ञान देने पे आ जाए तो वो लाखों को समझा सकता है, लाखों को ज्ञान दे सकता है। लेकिन संत होते तो ये आडंबर नहीं होता इतना। तो आप बचिए और आशीर्वाद है कि आपकी बुद्धि इस तरह रहे कि आप परमात्मा को जानने की कोशिश करें, ना कि इस तरह चीज़ों में फंसे आप।
दोस्तों, गुरुजी ने जैसे बताया था धामों के बारे में, देवी देवताओं के बारे में, आपको किस प्रकार लगी? अगर आपको लगता है ये सच है या नहीं है तो जो जानते हैं काली माँ के बारे में वो काली माता के धाम जाइए, जो अगर हनुमान जी के बारे में जानते हैं हनुमान जी के धाम जाके पूछ लीजिए, आप सच्चाई पता चल जाएगी। दोस्तों, मेरी निवेदन है Janta Ki Aawaz की तरफ से जागरूकता के लिए ये जानकारी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। हालांकि उनके धाम तक पहुंचनी चाहिए, या उस उनके धाम पर जो जो आ रहे हैं, आपके नज़दीक में जो धाम है वहाँ पर कोई जा रहा है उसको ये वीडियो जरूर शेयर कर देना। ये निवेदन करूंगा, आपके घर में कोई अगर पैसों से बर्बाद ना हो जाए या कहीं लूट ना जाए, उससे पहले मैं कह रहा हूँ ये वीडियो शेयर कर देना। अगला हम सवाल लेते हैं हमारे Janta Ki Aawaz के सदस्यों का।
दोस्तों, Janta Ki Aawaz के अगले सदस्य के हम ले रहे हैं, हमारे इंडियन आर्मी मैन है जो यमो योन गेम है। हालाँकि नाम लेने में अगर कोई माफ़ी चाहूँगा अगर कोई गलती हो जाए, इनको मैं पहले सैल्यूट करना चाहता हूँ Janta Ki Aawaz की तरफ से कि हमारे देश की सुरक्षा कर रहे हैं, इनके बदौलत हम आज घर पर चैन की नींद सो रहे हैं, हम निष्फिक्र होकर सो रहे हैं और पूरे नहीं, मैं नहीं, हमारा पूरा देश सो रहा है। इनको बहुत बहुत धन्यवाद कहूँगा। इनका हम सवाल तहे दिल से लेते हैं। आपके सवाल का हार्दिक अभिनंदन करता हूँ कि आपके सवाल हमारे सर आँखों पर है और गुरु जी के चरणों में रख रहा हूँ मैं। गुरुजी, इनका एक सवाल है कि ये जैसे कि ड्यूटी करते हैं, आर्मी में सेवा दे रहे हैं, नौ महीने तो बाहर रहते हैं और तीन महीने जब घर जाते हैं, तो जैसे गुरु मंत्र आपने बोला चार महीने पूरा करें, तो किस प्रकार वो पूरा कर सकते हैं, किस प्रकार वो गुरु मंत्र की साधना करेंगे फिर?
देखिए, पहले तो मैं इनको बहुत बहुत मतलब आशीर्वाद देता हूँ कि जो आर्मी है, सोल्जर सिपाही सच्चे देश के, भारत भूमि के रक्षक, भारत माता के रक्षक, इनको मैं अपने अंतरात्मा से आशीर्वाद देता हूँ कि भगवान पर सदा आश्रित रहे, महाकाल की सदा इन पर दया रहे, ताकि हर मुसीबत से लड़ते रहें और देवी सदा इनके बाहों में विराजमान रहे, शक्ति स्वरूपा होके, ताकि इन पे कोई भी शत्रु इन पर आक्रमण ना कर सके, ये हर शत्रु का मुँह तोड़ जवाब दे सके, ऐसा मैं आशीर्वाद है। गेमो योन गेम जी है इनके। और मैं चाहता हूँ, देखो आपको गुरु मंत्र कर लीजिए, आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। और देखो गुरु मंत्र को समझिए आप, तीन महीने आप मानते हो कि तीन महीने आप छुट्टी पर रहते हो या नौ महीने ड्यूटी पर रहते हो, आप, मैं आपके लिए एक आशीर्वाद देता हूँ अलग से, देखो विशेष इनके लिए बोल रहा हूँ, आपको मैंने गुरु मंत्र दिया है, मैं आपको बोल रहा हूँ, आप जब भी गुरु मंत्र करेंगे आपके अंदर विशेष शक्ति संचारित होगी। ये मैं, मेरा आशीर्वाद सिर्फ इनके लिए है, सुनते जाइए, ये इनको फर्क लगेगा। आप उठते बैठते नहाते धोते कुछ भी करिए, आप गुरु मंत्र का जप करिए, आपको ये मंदिर में हटा रहा हूँ, आपको सात माला से मुक्त कर रहा हूँ और साथ साथ मैं आपके लिए आशीर्वाद करता हूँ और मैं ही आपके लिए माला करूँगा, तो आपकी बाहों में ताकत रहे और भगवान आप पे सदा कृपा करते रहे और इसी तरह हम मतलब देशवासियों की आप रक्षा करें और आप, आप बंधनों से मुक्त हों। हर किसी के लिए ये लागू नहीं होता, इनके लिए विशेष बोलता हूँ, आप तीन महीने करिए, आपको साल भर का पुण्य मिलेगा, आपके अंदर देवताओं की शक्ति संचारित होगी। और मैं इनके लिए ही सिर्फ आशीर्वाद देता हूँ, जो भी ये सुनते हैं सुनिए। और सभी भाइयों से दुआ करता हूँ कि इनके लिए विशेष, जब भी माला आप करते हो तो ऐसे जो देश के सच्चे सिपाही उनके लिए दुआ करिए कि गुरुदेव इन गुरु मंत्र का जो गुरुतत्व का इन पे सदा आशीष बना रहे। आपको सैनिकों सैनिकों के लिए कुछ करना चाहिए, आशीष तो कर ही सकते हैं आप, अच्छी दुआ अच्छी कामना तो उनके लिए करनी, करनी ही चाहिए जो घर से इतने दूर रहते हैं, कितनी मुसीबतों से ये हमारी रक्षा करते हैं। आशीर्वाद है, आप खुश रहिए, आशीर्वाद है।
दोस्तों, जैसे कि इंडियन आर्मी को लेके आपके क्या विचार है वो कमेंट करना और इनकी सोच और विचार को लेके बताना, जैसे कि और गुरुजी ने जैसे इनको आशीर्वाद दिया है, हम कोशिश करते हैं। अगला हम सवाल लेते हैं Janta Ki Aawaz के सदस्य का, अविनाश जी मौर्य। उन्होंने एक बहुत अच्छा सवाल किया, हालाँकि मैंने एक बार आप, आपने बताया भी था, मैंने भी चाहा था गौ माता को लेके कुछ दो शब्द कीजिए, गौ माता को बचाने के लिए आपके दो शब्द से हो सके जन कल्याण में कुछ लोग आगे बढ़े।
देखो, मैं रहस्य में बात तो पहले ही बता सका हूँ, बता चुका हूँ कि गौ माता का क्या रहस्य है कि उसके अंदर सभी देवता उसके शरीर विराजमान है। आपको हमने सनातन धर्म में उनकी तस्वीर देखते हैं, आपको पता चलता है। क्योंकि गौ माता के दूध से जो घी बनता है, उसके द्वारा प्रदत्त हवन होता है। हवन से जो फ्लेम एनर्जी निकलती है, ऊर्जा, उससे देवताओं की आयुष बढ़ती है। तो उसको शास्त्रों में देव माता भी कहा है। देव माता और हमारी माता, गौ माता और देव माता, ये सबसे बड़ा रहस्य है। तो अब जिन देवताओं से हम 24 घंटे आराधना उपासना करते हैं, अगर गौ से गौ घृत से हवन नहीं करते, तब तक उनकी देवताओं की तुष्टि पुष्टि नहीं होती और आशीर्वाद हमें नहीं मिलता। ठीक है, इसलिए भी हवन जरूरी है। और ऐसे भी अगर गौ माता घी से हवन करते हैं तो प्रकृति के अंदर भी इसकी पॉजिटिव एनर्जी प्राप्त होती है और प्रकृति सुरक्षा होती है, पर्यावरण शुद्ध होता है। और रहस्य तो गौ माता के एक नहीं है, अनंत है। जिस घर में एक रहस्य ऐसा भी सुन लीजिए कि जिस घर में बार बार ऐसा लगता है तंत्र की बाधा, अब छोटी गाय, छोटी कोई बच्ची सी गाय हो, उस गाय को घर के अंदर ले जाइए और अपने घर के अंदर एक बार उसको घुमा के वापस बाहर निकाल दीजिए। आपके घर घर के अंदर कोई भी किया कराया तंत्र होगा वो भी इससे कट जाएगा, अगर गाय के गाय के आपके घर के अंदर घूम के चली जाती है तो। समझे, छोटी गाय अगर आपको लगता है कि तंत्र बाधा हो जाती है, कभी घर में नेगेटिविटी हो जाती है, तो आपका एक बार गाय का प्रवेश घर के अंदर पूरे करवा के छोटी गाय का उसको पूरे घर के वापस बाहर छोड़ दीजिए, उतने में ही आपके घर पावन पवित्र हो जाएगा, शुद्धि हो जाएगी घर की। और अब दुनिया एक, एक विषय को मैं कहना चाहूँगा, दुनिया जिस चीज़ के पीछे भाग रही है कि ऑक्सीजन, ऑक्सीजन कोरोना में, ये सही बात है, ऑक्सीजन की दिक्कत हो जाती है उनको लंग्स में। तो आप गाय के अंदर कितना देखो, गाय के अंदर कुछ रहस्य ऐसे हैं, गाय जहाँ बैठती है उठती है उसके 10 मीटर एरिया में 23% ऑक्सीजन होती है, तेईस परसेंट ऑक्सीजन होती है। और जो है गाय गोबर करती है, गोबर करने के बाद गोबर के सैंतालीस परसेंट ऑक्सीजन हो जाती है। अब जब गोबर को सूखा के हम उसके कंडे जलाते हैं तो हमारे पिचहत्तर परसेंट ऑक्सीजन उस एरिया में फैल जाती है। अगर करते हैं तो घर में अगर ऑक्सीजन का अर्थ होता है पॉजिटिविटी मान लीजिए, तो अब हवन करते हैं घर में, अगर नित्य एक कंडे पर हम अग्नि जला के देवता को भोजन अर्पित करते हैं तो भी हमारे घर में देवी ईश्वर की कृपा होती है, देवों का वास होता है। तो गौ माता की हर तरह से सुरक्षा करनी इंसान को जरूरी है। सनातन धर्म की रीढ़ है गौ माता। और जहाँ रीढ़ की बात है, मैं एक चीज़ कहना चाहता हूँ, जिन लोगों के जीवन में जो वास्तु दिखाते हैं पंडितों को और एस्ट्रोलॉजी दिखाते हैं, उनको ये बोलना चाहूँगा कि अगर उनके जीवन का सूर्य कमज़ोर हो तो गाय के सर से लेकर पूंछ तक उसकी हड्डी जाती है, की हड्डी जाती है, उसमें एक नाड़ी होती है, उसका नाम है सूर्य केतु नाड़। अगर आप नित्य अगर सात बार उसको सर से लेकर पूंछ तक हाथ फेरते हो गाय के ऊपर, सात बार हाथ फेरने के बाद अगर आप अपने शीश पर रखते हुए से तो आपका सूर्य उसी वक्त बल, बलवान हो जाएगा। वो सिर्फ़ गाय के अंदर ही होती है सूर्य की नाड़ी। अब शीश से पूंछ तक आपको हाथ फेरना है एक बार, सात बार फेर के अगर रोज शीश पे लगाते हो, ठीक है तो भी आपका सूर्य प्रचंड बलवान हो जाएगा। आपके अंदर बहुत से विकार जो सूर्य की वजह से होते हैं वो सारे खत्म हो जाएँगे। आपका तेजस ओजस बढ़ेगा, आपकी वाक शक्ति बढ़ेगी, आपका ओरा बढ़ेगा, आपका फ्लेम बढ़ेगा। आप किसी से बात करते हैं तो आपको आकर्षण बढ़ने लगेगा आपके अंदर, ठीक है ना। तो भी गाय का रहस्य है। और बाकी तो सनातन धर्म में वो सब जानते हैं कि गौ माता हमारी किस तरह सनातन धर्म की रीढ़ है, तो रक्षा करनी चाहिए और माँ व्रत समझना चाहिए, माँ ही है सत्य में। और देवताओं को भी ये हम लोग मानते हैं, तो सोचिए देव माता भी है, तो इसी तरह रक्षा करनी चाहिए। और मैं चाहता हूँ इन्होंने सवाल किया, उनको मैं धन्यवाद देता हूँ कि कितनी ये धर्म के प्रति सजग है। आपको हर इंसान में को ये चीज़ होनी चाहिए, धर्म के प्रति वो रक्षक रहे। शास्त्रों में क्या कहे, धर्मो रक्षिते रक्षिते धर्म, जिस जो धर्म की रक्षा करता है धर्म उसकी सदा रक्षा करता है। आशीर्वाद है अविनाश मौर्य जी को मेरा।
दोस्तों, जैसे कि गौ माता को लेकर अपने विचार कमेंट करना और अगर मेरे द्वारा दी गई जानकारी अगर पसंद आ रही शेयर करते रहना और अपने परिवार में हर व्यक्ति को ये वीडियो ज़रूर दिखाना है। जो harihar baba ji की जो सीरीज है, जो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, इस बार मैं डिस्क्रिप्शन सबसे ऊपर सीरीज दे दूँगा, जिससे बार बार पूछने की आवश्यकता नहीं। पूरा वो प्ले लिस्ट ही सभी को शेयर कर दीजिए। उनसे एक निवेदन करना, अगर आप ये प्ले लिस्ट देख लेते हो शायद तक उनके जीवन के आधे से ज़्यादा नहीं संपूर्ण कष्ट दूर हो जाएँगे। हम अगले कमेंट लेते हैं हमारे Janta Ki Aawaz के सदस्य के दिनेश जी। हालाँकि दिनेश जी एकमात्र नहीं है, इस, इस पर कमेंट पर बहुत सारे कमेंट आए हैं, बहुत ज़्यादा। और कहूँगा मैं यूपी साइड से, झारखंड साइड से ज़्यादा आया, क्योंकि उस समय यहाँ पर चुनाव है। कुछ लोगों माता बहनों का भी है, भाइयों का भी है, जो राजयोग जाना चाहते हैं, ये राजनीति में आना चाहते हैं, उनका वो राजयोग कैसे तेज हो सकता है, कैसे वो राजनीति में सफलता प्राप्त कर सकते हैं, या कौन सी देवी देवता की पूजा साधना करने से वो सफलता मिल सकती है।
देखिए, पहले तो मैं यही कहूँगा, जो लोग राजनीति में आना चाहते हैं, देखो आप पहले अंदर सेवा का भाव रखिए। मैं ये नहीं कह सकता कि आप ये मंत्र ले जाइए आप तुरंत जीत जाएँगे। मैं एक चीज़ कहना चाहता हूँ, आप नेता हो तो आप समझिए कि आपको क्या करना है। सबसे पहले जनता का सेवा का भाव रखना है और जनता को परमेश्वर की बात ही देखना है कि मैं सबकी सेवा कर, सबके अंदर परमात्मा विराजमान है, ठीक है ना। आपको बस सेवा का भाव रहेगा तो परमात्मा भी आपका साथ देगा, ठीक है। तो आप उससे भी अब आपके अंदर भाव होंगे तो आप सफल, निश्चित ही सफल होंगे। दुनिया चाहे आपके कितनी भी रोड़ा बने, अगर आपके वास्तव में सेवा का भाव बन गया तो आप सफल होके ही रहेंगे, ये मेरा आशीर्वाद है। और दूसरा, अगर फिर आप चाहते हैं कि किस तरह आपका योग राजयोग प्रबल हो और राजनीति में आप सफलता हासिल करें, तो आप ज्योतिष कभी चेक करवाते हैं तो आप ध्यान रखिए कि राहु केतु जिसके उच्च हो गए राहु केतु संबंध जिसने दान दक्षिणा कर दी या राहु केतु को प्रसन्न करने की विधियाँ बहुत सी आती है, आप उनको जानिए। राहु केतु को जिस दिन आप उच्च अवस्था में ले जाएँगे, आपके जीवन में राजनीतिक करियर बहुत ज़्यादा उच्च हो जाएगा और आपको हर जगह सफलता मिलती जाएगी, यही मैं कहना चाहता हूँ। लेकिन विषय को मैं यही कहता हूँ कि आप सेवा का भाव रखिए तो परमात्मा साथ साथ है और संत हैं तो हम संतों का आशीर्वाद मैं देता हूँ कि अगर आपकी मतलब इस तरह की सफलता मिले कि लोग जन जन के आप प्रेमी बने और पूरी जनता आपको प्रेम करे, यही भाव रखिए। जिस दिन जिसने आप जनता को प्रेम करना सीख गया और जनता स्वतः उसको प्रेम देना शुरू कर देगी, इसमें कोई दो राय नहीं है। और जीवन चलता रहता है। इस चुनाव पाँच पाँच साल में होते हैं, कभी कई जगह किस साल में होते हैं। अगर आपने जनता को प्रेम देना शुरू करेगा तो आप आप नहीं बैठना चाहोगे तो लोग आप जिताना शुरू कर देंगे, आप ज़बरदस्ती आपको चुनाव खड़ा कर देगी कि आप जीती, क्योंकि सबको पता है कि आप उनका हितैषी कौन है। आपके अंदर भावनाएँ शुद्ध रखिए और राहु केतु का मैं बताया, आप कुंडली दिखा के राहु केतु जिसके उच्च होते हैं उसके जीवन में चमत्कारी तरह के परिणाम आते हैं, जिसमें राजनीतिक करियर भी है, जिसमें अभिनेता जो फ़िल्म वगैरह होते हैं, ज़्यादा मैं ज्योतिष कम जानता हूँ, जो जानता हूँ बता रहा हूँ, उसमें भी होते हैं। और जो गायक सिंगर हैं उनमें चमत्कारी रूप से परिवर्तन आएगा ये राहु केतु उच्चता की वजह से। आप पंडित से या जो भी जो जानकार हैं ज्योतिष के उनको दिखाइए और किस तरह उनसे पता कर लीजिए भाई राहु केतु किस तरह वो जीवन में उच्च कर सकते हैं, किस तरह उनको मतलब उच्चता पर ले जा सकते हैं राजनीतिक करियर के हिसाब से। आशीर्वाद है, आप ध्यान रखिए अपना।